वाहिग्रो जी का खालसा वाहिग्रो जी की फते आज आपां गल करन जा रही हां कार्जुग वारे आपां कई वर सुनिया है कि जदों कुछ माड़ा हो जावे कोई अनहोनी सुन लेए ता आपां कह देदा है कि एक कार्जुग है एक काल जुग विच ही हुंदा है ऐस्तरा नहीं है चंगा माड़ा हर युग विच हुंदा आया है तो जे वेख्यां जावे ता वैसे ता युग जिड़े हन को अपने अंदर ही वस्ते हन कोई बाहर नहीं हन या कोई चंगा माड़ा युग नहीं आवंदा दे जांदा जे अपां जंगे करम करते हां बुरूरा जुड़े हां प्रमात्मादा ना लिन्ने हां ता आज भी अपने वास्ते सतियुक है ते जे अपा माडे करम करदे हां विशेवकारां विच फसे होई हां चूट चगारी बै मानी मान विच इरखा रखते हां ता आज भी अपने वास्ते आज अपां कल युग ही पोग रहे हां बस जे हो जे हां अपा जीवन जीन्दे हां उसे तरह दा युग अपा होगी जा रहे हां फेर भी चलो अपा गल करिये वेदा ग्रांथा विच युगां दा जिकर कीता गया है ये सोचना की अनुहोनियां कटना वा सिर्फ काल युग विच हुंदियां रे ये गल्द है हार युग विच अच्छाई दे बुराई मजूद रही है पर हां राबदा नाम जपन वालेयां दे गिन की पहले जुगां विच जाला से ते काल युग विच कट हैं काल युग अपदे प्रवाव करके अपना चंगे कम्मा तो दूर रहने हां बाणी तो दूर रहने हां अपना मान उस पासे नहीं जानदा क्योंकि ये काल युग दा साठे प्रवाव है आपना काल युग विच जनम लेया है हार युग विच गुरु पीर अलाग लग हुए हन ते आज अपन गल करनी है काल युग दी जिस ते अफ्तार गुर नानक ते पास्षा हन गुरुबाणी केंदी है काल तारण गुर नानक आया इस काल युग नु तार्न वास ते गुरुप नानक पात्षा ने जनम लेया ओ इस तर्ती ते आए ते आए ते इस काल युग वेच मौजूद भी हन शायद इसे लई इस तर्ती ते तर्मी कम हो रहे हन आज भी इनसानियत किते ना किते जियोंदी है और आज भी गुरु करण वेच मांता जाब चाब होंदा है ते बानी नाल प्यार करनवाले लोगी हन इस करके इस काल युग वेच इस काल युग दे मुखी इस काल्युườngदे वेच अवतार गुरु नानक पात्षा ही हन अते लोग एस लई कड़्यूग वेच तर्मी कम हुन दे हन लोग बाणी नाड जुड़े रहन दे हन जो नाम तो सक्खणी हन उना दे कड़्यूग दा जोर है अज मैं आप जी दे नाड कड़्यूग दे साखी सांजी करांगी एक वार जंगल वेच जदो गुरु नानक देव पाशा पाई गुरु बच्चन सिंजी लिख दे हन जदो काड़्योग दे वारता गुरु नानक देव जी नाड होई इत्ति हास संग्रूर दे नेडे इत्ति हासिक गुर्दवारा नानने आना साहिव है जित्ते काड़्योग दे वारता गुरु नानक देव जी दे नाड होई गुरु नानक देव जी ते पाई मर्दाना जी जंगल वेच दी जा रहे सन जित्ते वना दी मुलाकात काड़्योग नाड होई गुरु पाश्या नू देखके उसने उना ते वर्तना चाहया पहला ता उसने हनेरी चक्खड मीही वरा देता ते मरदाना पैपीत हो गया अते कहन लगा गुरु जी मैंनू ता बहुत डार लग रहा है गुरु जी ने कहा वो सकाल पुरुख नू याद कर फेर वो बाणी पड़न लगा एह देख गुरु पाश्या ने भी अपना ते आन पर मात्मा नाल जोड लेया ते उना ते नेरी चक्खड दा कोई असर ना होया यह देखके काल जुग बड़ा हैरान होया कि इना ते ता कोई असर नहीं होया अते हो गुरु जी दे सामने परगट हो गया मर्दान्य ने कहा गुरु पाथशा एक औन है गुरु पाथशा ने कहा एक काल जुग है जो वर्त रहा है इस उनके कड़्यों को गुरु जी दे चरनी पह गया गुरु जी नो कैन लगा उन्हानों पर मौण वास्ते कैन लगा आप उस अकाल पुरुखता रूप हो मैं आप जी अग्गे चार पेटा मेरियां चार पेटा सुई कार करो मैं समझ गया आप कौन हो गुरु जी ने कहा की है तेरी पेटा मैं आप जी वास्ते मंदर महल सजाई हन अते नाच गाने वास्ते सुन्दर इस्त्रियां दा प्रवंद कीता है अते आप जी वास्ते माया दे अते रिद्यां सिद्यां दा प्रवंद कीता है आप जी प्रवान करो गुरू जी ने कहा सी तेरी कोई भी पेटा कबूल नहीं कर दे गुरू जी ने चारां दा ही खंडन कर देता यह देखके काड़ुग नो समझ आ गई कि यह पीर पेगंबर ते मेरियां गल्ना दा या मेरा कोई असर नहीं होना ए सब कुछ सोचके ओ गुरू पाष्या दे पैरी पै गया गुरू जी ने कहा तु सनु ए थास तु अपने राजविच की करेंगा कर जो कैन लगगा लब लोग काम क्रोध अहुंकार मेरे राजविच्छी वरतन गे चूठते कूर्दा राज होएगा मेरे राजविच सब रिष्टे तार-तार हो जानगे विश्वा कोई किसे ते विश्वास नहीं करेगा जे करेगा ता हो मरेगा रिष्टिया दा कान होवेगा लोग की विशेविकारा विच फस के रबनू पुल जानगे मा ती दा रिष्टा प्यो ती दा रिष्टा पैन प्रादा रिष्टा प्यो पुत्त दा रिष्टा किसे विश्वास रिष्टे विच कोई प्यार नहीं मचेगा सब मतलब दे होणगे पर जित्थे ए सुनके गुरू पाश्या जी ने किहा कि तू आज मेरे नाड एक वादा कर कि जित्थे परमातमादा नाम होएगा जित्थे उस अकाल पुर्थ्खनों मन्ने आ जाएगा उत्थे तू नहीं वर्तेंगा करजुग नाड इस गलवात दे दोराण गुरू पाशा ने वचन उचारया कस्तूर कंग अगर चंदन लीप आवे चाओ मत देख पूला विसरे तिरा चितना है आवे नाओ अते गुरू अर्जन देव जी ने मिलिखिया है करजुग में किर्तन परदाना नाम जपिये लाएते या नाप तरे सगले कुलतारे हर पत्स्यों कर जाएंगा गुरू पाशा ने करजुग नों किहा कि जित्थे साड़ा नाम से बेशक एह युग तेरा है ते तूँ इस वेच वर्त रहा है पर इसनू तारन वास्ते असी आए हां ते त्यू साड़े नाड वादा कर के जो साड़ा नाम जपिये जो प्रमात्मा दा नाम जपेगा जो उस नाड जुड़या होएगा जो चंगे करम करेगा लाब लोब काम प्रोध तो दूर होएगा तूँ उसते नहीं वर्तेंगा करजुग ने गुरु पाश्चा नू एह वादा किता कि जित्थे बाणी दा प्रचार होएगा मैं उत्थे नहीं वर्तांगा जेसका अरविच तो अड़ा नाम जपिया जाएगा तो अड़ी बाणी पड़ी जाएगी उसका अर्थ ते मेरा कोई असर नहीं होएगा उना जीवां ते मेरा कोई असर नहीं होएगा गुरु अमर्दास जीदा शबद है तन तन करजुग नान का जे चल्ले सत गुरुपा है करजुग दे होर कई शबद हान जो गुरु पाश्चा ने गुरुबाणी विच दर्ज कीते हान करजुग वारे ओस दे आपान विचार में अगली वीडियो विचक रांगी करजुग वारे गुरु अमर्दा अर्जन देवजी ने की लिכया है गुरु अर्जन देवजी नो करजुग दा जाहाज दस्या गया है कि यह जहाज हन जो इस काड़ जूग तो पार लंगा उन्दे हन ओ विचार में अपड़ी अगली वीडियो विच करांगी दुज्य पासे देखिए ता इस काड़ जूग दी चंगी गल्ली है कि इस विच जे एक पल वी मन शवदनार जोड़ गया ता समझो की अपना उस प्रमात्मा नाल मिलाप हो गया पहले युगा विच जोवी सादू संत तपी सं ओ लखा क्रोड़ा जनम लेंदे सं ते पगदी विच पुठे सिदे लटक के पगदी कर दे सं फेर वी कई वारों नानू प्रमात्मा दे दर्शन नहीं सियंसान होंदे उना युगा विच बहुत अखा सी प्रमात्मा दे दर्शन करने पर इस जनम विच एस काड़ यूग विच एक पल गुरूप अश्यन ही क्या है कि एक छेण वी जे तूँ उस प्रमात्मा दे नाल जोड़ गया ता सामझ कि तूँ एस काड़ यूग तो तर गया ते जनम मर जीवन मिलदा है मनुख्यवन जीवन जो मिल दा है ज़ें आपानों म मनुख्य जीवन मिल दा है जो नाम तो सकले है विशेविकारा नार जुडे होई हन ओच रासी लग जुना पोग के आउंदे हन माडे करम कर दे हन ओच रासी लग जुना अपने करमा दे साव नार पोगत दे हन पर जो प्रमात्मा नार जुडे हन उना नू प्रमात्मा फेर इंसान दी जून दिन्दा है तांकि योँ घदी ना गदी उस वाहे गुरूनार उस प्रमातमानार उजहनू मौका दिन्दा है कि योँ मिला पुना दा हो सके उननी पग्ती हर वार वादी चली जानदी है ते हो मुड़ मुड़ के इंसान दे जामे विच आंदे हन ते जे किते ओहो नाम तो टोट जान ता फेर ओहो च नम्मरन दे गेड़ विच पैजन दे हान ते 84 लख जुना पोग दे हान इस कारजुग विच प्रमात्मानू पौणा एक कह दिये कि एक छिन दी गल है पर ओहो एक छिन ही बहुत अखा है जदों अपने कई रुकाव्टा अपानू समणा करना पेंदा है ऐथो ताक कि मानते दिमाग उस बाणी नाल जुड़ दे ही नहीं ते जिस देन अपना मानते दिमाग वाणी नाल जुड़ गया अपा सारे विशे विकारा तो पसे हो के उस पर मात्मानू याद करन लग गए समझो अपना राह उस पर मात्मा वालनू तो अपा राह उस राते तुर पे जो उस पर मात्मा दे नाल जाके अपनू मिला देगा सो मेरी आप सावनों भी इनती है कि हपा सारे जिनना टाइम हो सके कड के उस पर मात्मानार जुडिए तेस काल युग तों बचन दी कोशिश करिए विशे विकारां तों बचे रहिए जंगे करम करते होए अपनी जोननों सफल करिए वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फतिए